हेलो, इस वीडियो में मैं आपको एक्सरसाइज बताने वाली हूँ, numericals बताने वाली हूँ NCERT के coordinate geometry के। पिछले वीडियो में मैंने आपको बोला था कि coordinate geometry के numericals भी मैं करवाऊंगी, तो आज मैं वही लेके आई हूँ। बट, अ, वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैंने 1 टू 5 क्वेश्चंस इस वीडियो में बताए हैं और बाकी के जो नेक्स्ट 5 क्वेश्चन हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये lecture. तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि पहला क्वेश्चन है exercise 7.1 का। पहला क्वेश्चन में बोल रहा है क्या निकालने के लिए, distance between following pair of points, मतलब कि ये जो दो पॉइंट्स आपको गिवन है और आपको फाइंड करना है दोनों के बीच का डिस्टेंस। तो डिस्टेंस फॉर्मूला मैंने बताया था पिछले lecture में, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए, लिंक आपको आई बटन या नहीं तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस दोनों भी, इस दोनों के बीच का आपको डिस्टेंस फाइंड करना है। तो मैं कुछ भी लेट कर लेती हूँ, मैंने ए बी लेट किया है, आप पी क्यू भी लेट कर सकते हैं, कुछ भी लेट कर सकते हैं। तो ए बी है, ये दोनों दो पॉइंट आपको गिवन है और डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के आप सिंपली ये निकाल सकते हैं, ठीक है। तो सिंपली मैंने डिस्टेंस फॉर्मूला लगाया, X one Y one X two Y two value put कर दिया और ए बी की वैल्यू आ गई। क्वेश्चंस में बस यही पूछा था कि डिस्टेंस निकालना है दो पॉइंट का। तो जब भी आपको ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएं आप डिस्टेंस फॉर्मूला से आराम से निकाल सकते हैं। सेकंड और थर्ड में भी यही किया है मैंने। सिंपली ये वाला मैं बताती हूँ, थर्ड वाला ये मैंने आर लेट किया है और इसको एस लेट किया है, दोनों की वैल्यू है X one Y one X two Y two. आप अपोजिट भी लिख सकते हो, जैसे X one minus X two और Y one minus Y two, क्योंकि ब्रैकेट में स्क्वायर हो जाएगा तो निगेटिव साइन भी वो भी पॉजिटिव हो जाएगा, तो आप किसी भी तरह से लिख सकते हो। आर एस की वैल्यू ये आ गई, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन बहुत ही इजी था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो question number two, question number two में बोल रहा है find the distance between the points 0 0 and 36 15। दो पॉइंट आपको गिवन है। Can you now find the distance between the two towns A and B, ठीक है। तो ए एंड बी के बीच का आपको डिस्टेंस निकालना है। ए और बी कोई टाउन है उसके बीच का डिस्टेंस। तो मैंने रिमार्क में बताया था पिछले lecture में कि जब ओरिजिन की वैल्यू, जैसे कि कोई एक वैल्यू आपको जीरो में गिवन है तो वो टोटल ही, ही मतलब जीरो ही, मतलब कोई एक वैल्यू जीरो में गिवन है तो मीन्स दो वैल्यू का ही स्क्वायर होगा, क्योंकि जीरो से माइनस करेंगे तो वैल्यू तो सेम ही आएगा ना। तो यहाँ पे देखिए दो वैल्यू गिवन है आपको इसमें और ये जो है इसका कोऑर्डिनेट वो जीरो है। तो सिंपली कुछ नहीं करना है, जैसे कि ए बी कोई टाउन था तो उसमें वैल्यू पुट कर देंगे और ए बी की वैल्यू आ जाएगी, तो ये क्या हो जाएगा उसका डिस्टेंस, ठीक है। सिंपल था क्वेश्चन नंबर 2 भी।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में ये बोल रहा है determine if the points one five two three and minus two minus eleven are collinear. सबसे पहले मैं बता दूं कि कोलिनियर एक मतलब कोलिनियर मतलब होता है कि अगर कोई लाइन स्ट्रेट लाइन और उस पर अगर कोई भी पॉइंट्स दो से ज्यादा लाई कर रहा है तो वो तीनों पॉइंट का जो डिस्टेंस होगा वो सेम होगा, तभी वो कोलिनियर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ए गिवन है, बी गिवन है और ये सी है, ठीक। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, ए बी की वैल्यू निकालेंगे, ए बी का डिस्टेंस निकाले, ठीक है। उसके बाद ए बी का डिस्टेंस आप डिस्टेंस फॉर्मूला से निकाल लोगे, फिर बी सी का डिस्टेंस आप डिस्टेंस फॉर्मूला से निकाल लोगे और उसके बाद ए सी का डिस्टेंस निकालोगे। तो कोलिनियर में क्या होता है कि ए बी और बी सी का जो एडिशन होगा वो इक्वल होना चाहिए ए सी के, ठीक है। ये तो मैंने स्ट्रेट लाइन पे बताया है, आप ट्रायंगल बना के भी देख सकते हो, ठीक है। वो जो होगा वो ए सी के इक्वल होना चाहिए, ये कोलिनियर का कंडीशन होता है। बट जब आप ये क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो ऐसा कुछ नहीं आएगा। दैट मीन्स कि ये जो पॉइंट्स गिवन है क्वेश्चन में ये मतलब करेक्ट नहीं है, तो ये तीनों पॉइंट जो है वो कोलिनियर नहीं है, ठीक है। अगर आपको कोई भी परेशानी हो समझने में तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Check whether five minus two, six, four and seven minus two are the vertices of an isosceles triangle. सबसे पहले मैं बताना चाहूंगी कि आइसोसेल्स ट्रायंगल होता क्या है। तो आइसोसेल्स ट्रायंगल होता है ऐसा ट्रायंगल जिसका दो साइड इक्वल हो, ठीक है। तो आप ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो, ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो और ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो। मैंने समझाने के लिए तीन तरह से ड्रॉ किया है, आप किसी भी तरह से ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद डिस्टेंस फॉर्मूला से क्या करना है, फिर फिर ए बी में ए बी का डिस्टेंस निकाल लेना है, बी सी का डिस्टेंस निकाल लेना है और ए सी का डिस्टेंस निकाल लेना है, ठीक है। जब आप सारा डिस्टेंस निकाल लोगे तो आपको इसमें ये नोटिस करना है कि कौन सा दो साइड इक्वल आ रहा है। तो यहाँ से ए बी और बी सी की वैल्यू इक्वल आ रही है, दैट मीन्स कि ये वाला जो मैंने फिगर बनाया था, ये मिडिल वाला, ये फिगर से ये मैच हो रहा है। दैट मीन्स आप कुछ भी कैसे भी समझने के लिए आप बना सकते हो, मैंने ऐसे बनाया था आपको समझाने के लिए। तो ए बी सी का ये दो साइड, ये दो साइड जो है ए बी, ये वाला ए बी और ये बी सी, ये दोनों इक्वल है। दैट मीन्स कि ये आइसोसेल्स ट्रायंगल ये है, ठीक है। तो इस तरह से आप समझने के लिए ड्रॉ करके फिगर आप बना सकते हो।
उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक क्लासरूम में चार दोस्त बैठे हैं, ठीक है, A B C and D are shown in the following figure. ये फिगर में आपको दिख रहा होगा। And after observing for a few minute Champa ask Chameli, Champa और चमेली दो लड़की है जो पूछती है do you don't you think ABCD is a square, मतलब वो बोल रही है कि क्या तुम्हें नहीं लगता है कि एबीसीडी एक स्क्वायर है। चमेली डिसएग्री, चमेली ने ये बात नहीं माना। तो आपको डिस्टेंस फॉर्मूला से ये फाइंड करना है कि चंपा सही बोल रही है या चमेली सही बोल रही है। तो इसमें क्या करना है ये देखिए, पहले तो आपको कोऑर्डिनेट मेंशन करना है। तो यहाँ पे फिगर के रूप में आपको कोऑर्डिनेट गिवन है। जब आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ दिखेगा आपको कि ए की जो वैल्यू है वो यहाँ से हो जाएगी थ्री और फोर, ठीक है। तो इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा थ्री और फोर, ठीक है, थ्री और फोर। उसके बाद बी का भी वैसे ही लिखना है, सी का भी वैसे ही फिगर में देख के, और डी का भी वैसे ही एज सेम जैसे कि हमने ए का लिखा। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, ए सबका डिस्टेंस निकाल देना है, मतलब ए से बी का क्या डिस्टेंस होगा, बी से सी का क्या डिस्टेंस होगा, सी से डी का क्या डिस्टेंस होगा और डी से ए का क्या डिस्टेंस होगा। जब हम ये सारे का डिस्टेंस निकाल लेंगे और इसका डायगोनल का क्या डिस्टेंस होगा, यानी डायगोनल क्या है मतलब बी डी और ए सी का क्या डिस्टेंस होगा। अगर ये सारा डिस्टेंस जो है वो अगर इक्वल आया और डायगोनल का वैल्यू इक्वल आया, दैट मीन्स कि ये स्क्वायर है। तो हम लोग डिस्टेंस से निकाल लेंगे, ए बी की वैल्यू निकालेंगे डिस्टेंस फॉर्मूला में पुट करके, दैट मीन्स ये देगा थ्री रूट टू, ठीक है। फिर बी सी का भी आप देखोगे तो वही वैल्यू, सी डी का भी वही आया, ए डी का भी वही आया, दैट मीन्स ये सारे अभी तक तो स्क्वायर का के तरफ इशारा कर रही है। जब हम डायगोनल निकालेंगे दैट मीन्स डायगोनल की वैल्यू भी आप देखोगे कि सेम आ रही है। तो ये हो गया हेंस प्रूफ कि the four sides of A B B C C D and A D are equal and diagonals are A C and B D are also equal, hence Champa सही थी, ये स्क्वायर ही है, ठीक है। तो ये हो गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। ये पांच क्वेश्चंस थे जो मैंने आज के वीडियो के लिए सेलेक्ट किया था exercise 7.1 का। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट होगा तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। coordinate geometry का exercise 7.1 का अभी तक जो मैंने बताया है उससे रिलेटेड नेक्स्ट के पांच क्वेश्चन वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगी। और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। coordinate geometry trigonometry से रिगार्डिंग कुछ भी आपको डाउट हो तो आप मेरे वीडियोस देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।